चलिए ब्रेक के बाद खबरों में आगे बढ़ते हैं। संभल में गंगा खतरे के निशान को पार कर गई है और साथ ही गंगा में बढ़े पानी के बाद जूनावई के बजांगी और मेंघरा गांव तक पानी पहुंच गया है। संभल में प्रशासन अलर्ट है। गंगा का पानी अगर इसी तरीके से बढ़ता रहा तो गंगा किनारे रहने वाले लोगों की परेशानी बढ़ सकती है। तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं जहां पर लगातार जलस्तर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, जिसकी वजह से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। लोगों के सामने पहाड़ जैसी परेशानी है, जिसको दूर करने को लेकर वो लगातार प्रशासन से गुहार लगा रहे हैं, लेकिन जब तक जलस्तर कम नहीं होता है तब तक परेशानी भी कम होती लोगों की नजर नहीं आ रही है। तो गंगा का पानी लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और अगर बझांगी गांव की बात करें, मेंगरा गांव की बात करें तो वहां तक पानी पूरी तरीके से पहुंच चुका है। और ऋषिकेश में बाढ़ के पानी की मार पड़ी है। बाढ़ के पानी ने तीर्थ नगरी के सौंदर्य को बिगाड़ कर रख दिया है। सड़क, घाट, आरती स्थल सब पर पानी की मार पड़ गई है। पिछले दिनों हुई तेज बारिश से गंगा के साथ सहायक नदियां उफान पर आ गई थी, जिससे कि कई जगह भारी बर्बादी हुई थी। वहीं तीर्थ नगरी की खूबसूरती पर भी बारिश का असर पड़ रहा है। और खबर विकास नगर से, यहां पर भूधसाव से जाखन गांव पूरी तरीके से जमींदोज हो गया है। पूरा गांव पहाड़ के साथ ही दरक गया है। हालांकि इस दौरान लोग घरों से बाहर निकल रहे हैं और कुछ ही परिवार सामान तक निकाल पाए हैं। पूरे परिवार में 22 लोग रहते हैं, जिसमें से 18 परिवारों के मकान ध्वस्त हो गए हैं। सिर्फ 4 परिवारों के मकान बचे हुए हैं। कई मकानों में दरारें आ गई हैं, यहां तक कि सड़कों में भी चौड़ी चौड़ी दरारें आ गई हैं। घटना कल दोपहर 2 बजे के आसपास की बताई जा रही है। स्थानीय विधायक मुन्ना सिंह चौहान ने गांव का दौरा किया, साथ ही प्रशासन की टीम ने भी दौरा किया। फिलहाल लोगों के पास के ही स्कूल में बनाए गए राहत शिव-, राहत शिविरों में उनको रखा गया है।
सेटलमेंट थोड़ा सा गांव में हो रहा था काफी समय से, आज जिस तरह की पहाड़ों के अंदर शिकायत रहती खेतों वगैरह की, सड़क वगैरह की, लेकिन ये आज दोपहर बाद लगभग ढाई तीन बजे के करीब, दो से तीन बजे के दरमियान ये अचानक टो फेलियर हुआ है। टो फेलियर उसको बोलते हैं जो ऊपर से सारा गिर करके आ गया और वो काफ़ी उसका जो स्लर्ज है वो सारा सब आगे चला गया।